अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस YouTube channel JK study material में। जम्मू एंड कश्मीर के जितने भी स्टूडेंट्स हैं किसी ना किसी कॉलेज में admission करना चाहते हैं एज अ CUET। अभी मैं CUET के डाउट्स क्लियर करूंगा, नेक्स्ट वीडियो आएगा एज अ नॉन CUET पर। तो इसमें बहुत से स्टूडेंट्स को डाउट्स हैं, वो मैं यहाँ पर आपके क्लियर करूंगा। जैसे कि लास्ट डेट ऑफ Registration क्या है अगर हम CUET के बेसिस पर किसी कॉलेज में admission करें, और प्रेफरेंस की लास्ट डेट क्या है, जैसे हम कोई कॉलेज चूज करें या फिर सब्जेक्ट चूज करें, सिलेक्शन लिस्ट कब आएगी, प्रेफरेंस हमने दे दी है क्या हम चेंज कर सकते हैं, हमने कम प्रेफरेंस दी अब अगर हम ज्यादा करें, हमने पहले में कुछ और प्रेफरेंस दी अब हम और रखना चाहते हैं, क्या हम चेंज कर सकते हैं। बहुत से स्टूडेंट्स को कुछ ही कॉलेज शो हो रही है, जम्मू वाले को बारामूला कॉलेज शो हो रही है, अब क्या सोल्यूशन है उसका, ये सभी डाउट्स आपके मैं यहाँ पर क्लियर करने जा रहा हूँ। आपने इस वीडियो को एंड तक देखना। देखो बहुत से स्टूडेंट्स मैसेज करते रहते हैं, तो हर किसी की मैसेज का रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं होता, थाउजेंड्स ऑफ मैसेज होती हैं, तो लिमिटेड ही स्टूडेंट्स को रिप्लाई कर पाता हूँ। बहुत कम टाइम होता है, दिन को ऑफिस टाइम, शाम को और भी कुछ टाइम होते हैं अपने, तो इसलिए हर किसी को रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं होता, इसलिए सबको सॉरी। तो इसलिए मुझे जब लगता है कि कॉमन डाउट्स हैं स्टूडेंट्स में तो उस पर मैं वीडियो लाता हूँ। जैसा मैंने आपको भी बोला, ये डाउट्स मैं आपके अभी क्लियर करने जा रहा हूँ। तो जो भी स्टूडेंट्स एज अ CUET अगर Registration करना चाहते हैं, अभी नहीं किया है तो आप कर सकते हैं, 7 अगस्त इसकी लास्ट डेट है। फिर उसके बाद जब आप Registration करोगे, आपके साथ ही में जो भी आप मतलब कॉलेज हैं वो आपकी क्या करती हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करती हैं, साथ ही में ऑनलाइन करती हैं, मतलब आपने फॉर्म सबमिट किया वो करेंगी, तो वो आपको कॉल करती हैं या मैसेज करती हैं। अगर आपका कोई डॉक्यूमेंट कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वो कॉल या मैसेज का अच्छे तरीके से देखना, फिर दोबारा लॉगिन करके चेक किया करो कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो उसकी लास्ट डेट भी 10 अगस्त है। फिर आपने अगर सब्जेक्ट चूज करना है, प्रेफरेंस देनी है, कॉलेज प्रेफरेंस देनी है, फॉर एग्जांपल कोई स्टूडेंट फिजिक्स में जाना चाहता है एसपी कॉलेज में, तो वो फर्स्ट प्रेफरेंस देता है फिजिक्स इन एसपी कॉलेज, उसको लगता है मुझे फिजिक्स ही चाहिए, अगर मुझे एसपी कॉलेज ना मिला, मुझसे टॉप वाले स्टूडेंट्स हुए, तो सेकंड प्रेफरेंस में अमर सिंह कॉलेज देता हूँ, होगी सेकंड प्रेफरेंस। फिर ऐसी वो सोचता है अगर सेकंड में भी ना हो सके मैं थर्ड प्रेफरेंस देता हूँ बिमना कॉलेज, होगी 3 प्रेफरेंस। फोर्थ प्रेफरेंस में वो सोचता है चलो जी अगर ये भी ना हो सकी तो मुझे फोर्थ प्रेफरेंस हो गई गांधी कॉलेज। अब इसमें क्या होता है, फॉर एग्जांपल जब उसका पूरा चेक किया जाएगा, थोड़ा मैं आपके एक और डाउट क्लियर करने जा रहा हूँ यहाँ पे ही, होल्ड करना या बाकी चीजें। तो जब ये स्टूडेंट है इसकी मेरिट लिस्ट आएगी तो समझो इसको जहां पर जो एसपी कॉलेज है वहां पर टोटल 100 सीट्स हैं, तो वहां पर टोटल 200 स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है, तो वहां पर इसका रैंक 130 आता है, बट वहां पर 100 स्टूडेंट्स की सीट अवेलेबल है, तो वहां पर 100 स्टूडेंट सेलेक्ट हो जाएंगे, ये नहीं होगा वहां पर। अब ये देखा जाएगा, इसका सेकंड प्रेफरेंस है अमर सिंह कॉलेज, अब अमर सिंह कॉलेज में देखा जाएगा कि वहां पर इसका और कितने स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है और क्या सीन है, तो इसका वहां पर देखा जाएगा। तो वहां पर अगर 100 स्टू-, मतलब स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है, तो यहाँ पर भी बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स जो इससे आगे हैं, तो यहाँ पर भी ये सिलेक्ट ना हो सका। तीसरे नंबर पर इसने रखा बिमना कॉलेज, तो बिमना कॉलेज में ये एडजस्ट हो जाता है, इसकी सिलेक्शन हो जाती है। जब इसकी बिमना कॉलेज में सिलेक्शन हो जाएगी, फिर जब सिलेक्शन लिस्ट आएगी, कॉलेज वहां पर निकालेंगी admission के लिए, तो ये वहां पर admission कर सकता है। अगर उसने admission की तो वहां उसका हो गया कंप्लीट। अगर इसको लग रहा है कि नहीं मैं नेक्स्ट टाइम क्या हूँ, अपग्रेड होना चाहता हूँ, मुझे अभी बिमना मिली है, क्या पता बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो किसी और कॉलेज में admission ना करें। फॉर एग्जांपल अमर सिंह कॉलेज में इसका रैंक 120 आता है, तो इसको लग रहा है कि कम से कम ट्वेंटी या थर्टी ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो अमर सिंह कॉलेज में एडमिशन नहीं करवाएंगे, तो वो सीट्स वैकेंट रहेंगी, तो ऑटोमेटिकली अमर सिंह में एडजस्ट हो जाएगा। तो उस टाइम आपने अपग्रेड करना है और अपग्रेड की टू थाउजेंड फीस पे करनी होती है। तो स्टूडेंट्स क्या करेंगे, अपग्रेड करेंगे अपने सेकंड प्रेफरेंस के लिए, फर्स्ट प्रेफरेंस के लिए। जिस स्टूडेंट को फर्स्ट प्रेफरेंस ही आ गया, चाहे सब्जेक्ट के बेसिस पे, तो मतलब जो भी उसने फर्स्ट प्रेफरेंस रखा है, तो वो अपग्रेड नहीं कर सकता। जिसको थर्ड प्रेफरेंस आएगी या सेकंड प्रेफरेंस आएगी वो अपग्रेड कर सकता है। इसलिए जहां आपकी फर्स्ट चॉइस है वहां आप फर्स्ट प्रेफरेंस दो। आपको जहां लग रहा है कि हाँ मेरा मेन यही है, तो फर्स्ट प्रेफरेंस जरूर देना उसका। तो इसी हिसाब से आपका ये सिस्टम चलता रहेगा। फिर सेकंड में इसका अपग्रेड के लिए क्या होगा, मौका दिया जाएगा। अगर जो फर्स्ट सिलेक्शन बेसिस पर अपनी रजिस्टर एडमिशन नहीं करेगा या अपग्रेड नहीं करेगा तो उसकी सीट कैंसिल हो जाएगी, फिर वो CUET बेसिस से वहां पर उसका फॉर्म जो वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये थोड़ा बेसिक था, ये मैंने क्लियर किया। अब इसी हिसाब से जो भी स्टूडेंट्स ने चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट दस अगस्त है, एंड जिन स्टूडेंट्स ने चॉइस फिलिंग कर दी है वो सोच रहे हैं अब हम चेंज करना चाहते हैं, तो आप कर सकते हो। दस अगस्त तक आप चॉइस फिलिंग चेंज भी कर सकते हो, न्यू ऐड भी कर सकते हो, आप जितना मर्जी ऐड करो, मैक्सिमम बेस पर आप ऐड कर सकते हो जितने में भी आप एलिजिबल हो। फिर उसके बाद मेरिट लिस्ट पूरी डिक्लेयर होगी, वो होगी फोर्टीन अगस्त को CUET स्टूडेंट्स की मेरिट लिस्ट आएगी। तो उसके बाद मतलब मेरिट लिस्ट आई, आपको आपका आ, मतलब कॉलेज में किसी का ना आपका नाम आ गया, फॉर एग्जांपल आपका जिस कॉलेज में भी नाम आएगा, तो अगर आपको वो सीट एक्सेप्ट करनी है, येस करना है, तो वो आपको मौका दिया जाएगा फोर्टीन अगस्त से लेकर एटीन अगस्त तक कि आप सीट को येस करो। आपने येस किया, फिर आपको उसी कॉलेज में जाके अपने डॉक्यूमेंट्स लेने हैं साथ, एंड डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाएंगे। फिर इसी वेबसाइट पर आपको फीस की लिंक आ जाएगी, वो फीस आपने पे करनी है, उसकी लास्ट डेट होगी ट्वेंटी सिक्स अगस्त, एंड तो आपकी सीट हो जाएगी कंफर्म जैसे आपने फी पे की। एंड ऐसा ही जो स्टूडेंट्स वो सोचेंगे अपग्रेड का, जैसा मैंने आपको एग्जांपल दे दी, तो अपग्रेड के लिए ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त लास्ट डेट होगी, तो आपको टू थाउजेंड ऑनलाइन पे करना पड़ेगा। अपग्रेड का मतलब है आपको थर्ड प्रेफरेंस वाली कॉलेज मिली है, आप सोचते हो कि नहीं मैं यहाँ पे होल्ड रखूं, क्या पता मुझे नेक्स्ट में सेकंड प्रेफरेंस वाली मिल जाए, वहां पर अगर स्टूडेंट्स एडमिशन नहीं करवाएंगे, तो इसलिए आपने क्या किया, होल्ड किया। अगर आपने फी पे की टू थाउजेंड आपकी होल्ड पे रहेगी। अगर नेक्स्ट जब यहाँ पर स्टार्ट होगा नेक्स्ट राउंड, अगर उसमें आपका नाम आ गया तो आपकी फिर नेक्स्ट मतलब जो कॉलेज है सेकंड प्रेफरेंस वाली उसमें आपने एडमिशन करना है। अगर आपका नाम ना आया तो जहां आपकी ऑलरेडी सिलेक्शन हुई है तो आपको वही कंटिन्यू करनी है, वहीं पे एडमिशन करनी है। तो इसी हिसाब से आपकी यहाँ पर फी कंप्लीट हो जाएगी। फिर उसके बाद सेकंड राउंड स्टार्ट हो जाएगा। तो फर्स्ट राउंड में बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो एडमिशन नहीं करते। फिर सेकंड राउंड स्टार्ट हो जाएगा, वहां पर वैकेंट सीट्स आ जाएंगी, इतनी सीट्स वैकेंट हैं तो वो वैकेंट लिस्ट आएगी सत्ताईस अगस्त को। फिर उनतीस अगस्त को सेकंड मेरिट लिस्ट आ जाएगी। फिर जैसे ही मेरिट लिस्ट आएगी उसी हिसाब से आपने जो भी आपको कॉलेज मिली है तो उस कॉलेज में जाके आपने क्या करना है, आपने फी को या अपनी सीट को यस करना है, सीट आपने एक्सेप्ट करनी है जैसी होगी, फिर आपने कॉलेज जाना है एंड आपने फी वगैरह पे करनी है। फी जैसी पे हुई आपकी समझो सीट कंफर्म हो जाएगी, आपकी सिलेक्शन कंप्लीट होगी। फिर एट the end Jin Jin college में सीट बच जाएंगी, फिर स्टार्ट होगी मॉप अप राउंड, वो होगा नाइन सितंबर से स्टार्ट। तो नाइन सितंबर से मॉप अप राउंड स्टार्ट होगा, उसमें ये चीजें होंगी जो जो भी सीट्स वैकेंट होंगी तो उन सीट्स में अगर CUET के स्टूडेंट्स खत्म हो गए तो जिन्होंने नॉन CUET फॉर्म सबमिट किया तो उनको यहाँ पर सेलेक्ट किया जाएगा। नॉन CUET वालों को यहाँ पर नाइन सितंबर को यहाँ पर मौका दिया जाएगा। तो जो भी स्टूडेंट्स as a non CUET अगर किसी CUET कॉलेज में admission करना चाहते हैं तो उसके लिए यह सिस्टम होगा। उसके बाद I hope आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा। तो अभी भी एक और डाउट है इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स को कि हम जब CUET का फॉर्म सबमिट करते हैं, हमें या तो बारामूला कॉलेज शो हो रही है, एक दो कॉलेज शो हो रही है। जम्मू वाले को बारामूला शो हो रही है, तो क्या वो जम्मू वाला बंदा बारामूला आए, श्रीनगर वाले को बारामूला शो हो रही है, क्या वो यहाँ पे आए? तो ऐसा कुछ नहीं है। ये इसलिए है क्योंकि आप एलिजिबल नहीं हो, आपने बाकी जो कॉलेज हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, वहां पर जनरल टेस्ट का एग्जाम नहीं दिया है, वहां पर जनरल टेस्ट कंपलसरी है या ऐसा कोई सब्जेक्ट वो जो कंपलसरी है वहां पर आपने नहीं दिया, इसलिए आपका उन कॉलेज में नाम नहीं हो रहा है। तो जिन स्टूडेंट्स ने मुझे स्टार्ट से ही फॉलो किया है, रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है, क्या कुछ कैसे करना है, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी। मैंने पूरा आपको गाइड किया हुआ है ऑलरेडी कि यहाँ पर कैसे क्या कुछ करना है, वो सब चीजें मैंने आपको बताई हुई है, तो इसीलिए उनको कोई यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होगी। बट जिन्होंने जनरल टेस्ट चूज नहीं किया है उनको जरूर प्रॉब्लम आएगी। तो उन सभी स्टूडेंट्स से मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप जिस कॉलेज में जाना चाहते हैं उस कॉलेज का as a non CUET form submit करें। जैसा कि कोई जम्मू का स्टूडेंट है, उसको बारामूला कॉलेज आ रही है, यार आप जम्मू की ही कोई कॉलेज चूज करो एज अ नॉन CUET में। तो कोशिश करो कम से कम तीन चार कॉलेज को चूज करने की, जिनमें तीन कॉलेज अगर ऐसी भी हैं जिसमें CUET स्टूडेंट्स को एक्सेप्ट करते हैं, बट कुछ सीट बच जाएंगी तो आपका नाम वहां पर आ जाएगा। साथ में एक दो ऐसी कॉलेज भी चूज करो जो एज अ नॉन CUET है। तो आपको CUET और नॉन CUET कॉलेज के बारे में कैसे पता चलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वो डाउनलोड करो पीडीएफ। कॉलेज का नाम होगा, उसके आगे होगा CUET है या नॉन CUET है, तो इस हिसाब से आप पूरा अपना सिस्टम कंप्लीट करो। अभी भी अगर कोई आपको डाउट है कमेंट करके जरूर बताना। अगर ज्यादा जो कमेंट्स हुए तो मुझे लगेगा कि ज्यादा स्टूडेंट्स को ये डाउट है तो उस पर हम अलग से वीडियो बनाएंगे।